आज मैं आप लोगों को तेनालीराम का कहानी सुनाने जा रही हूँ। उसका नाम है मुनादी। एक बार राजा कृष्णदेव राय ने पुरोहित पुरोहित ने कहा, कृष्णदेव राय से पुरोहित ने कहा, महाराज, हमें अपनी प्रजा के साथ, अपनी जनता के साथ सीधे जुड़ना चाहिए। चश्मा। पुरोहित की यह वाणी सुनकर दरबारी चौंक पड़े। वे पुरोहित के बात की बात कुछ समय न, कुछ समझ न पाए। तब पुरोहित ने अपनी बात को समझाते हुए उन्हें बताया, दरबार में जो भी चर्चा होती है, हर सप्ताह उस चर्चा की प्रमुख बातें जनता तक पहुंचाई जाएँ। प्रजा भी उन बातों को जाने। तभी मंत्री और सेनापति ने खुसुर फुसुर दोनों में खुसुर फुसुर होने लगे। मंत्री ने समझाया, महाराज महाराज विचार तो वास्तव में बहुत उत्तम है। तेनालीराम जैसे अक्लमंद और चतुर व्यक्ति ही इस कार्य को सुचारू रूप से कर सकते हैं। साथ ही तेनालीराम पर दरबार को खास ज़िम्मेदारी भी नहीं है। राजा ने मंत्री की बात मान ली और तेनालीराम को यह काम सौंप दिया। यह तय किया गया, तेनालीराम जो सारी जन हित और प्रजा हित की जो बातें राज दरबार में होगी, लिखित रूप में दरोगा को देंगे।
दरोगा उन बातों को नजर के नगर के चौराहों पर मुनादी कराकर जनता व प्रजा को सूचना देगा। देगा। तेनालीराम सारी बात समझ गया समझ गया था। वह यह भी समझ गया कि मंत्री ने उसे जबरदस्ती फंस फंसाया है। तेनालीराम ने भी एक योजना अपने मन में बनाई बनाई। सप्ताह के अंत में उसने दरोगा को एक पर्चा थमा दिया। मुदा मुनादी करने के लिए दरोगा ने पर्जा पर्चा मुनादी वाले को पकड़वाकर कहा, जाओ और मुनादी करो, कर दो। मुनादी वाला सीधा चौराहे पर पहुँचा और ढोल पीटकर मुनादी करते हुए बोला, सुनो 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 सुनो, नगर के सारे नागरिक सुनो, महाराज चाहते हैं कि दरबार में जनहित के लिए जो फैसले किए गए हैं उन्हें सारे नगरवासी जाने। उन्होंने श्रीमान तेनालीराम को यह कठिन दायित्व सौंपे हैं। हम उन्हीं के आज्ञा से आपको यह समाचार सुना रहे हैं। ध्यान देकर सुने, आप लोग ध्यान देकर सुने। महाराज चाहते हैं कि प्रजा व जनता के साथ पूरा इंसाफ हो, अपराधी को दंड मिले। इस मंगलवार को राजा दरबार में इसी बात को लेकर काफी गंभीर चर्चा किए हैं। महाराज चाहते थे कि पुरानी न्याय व्यवस्था की अच्छी और साफ सुथरी बातें भी इस न्याय प्रणाली में शामिल की जाए।
इस मामले पर उन्होंने पुरोहित जी से पौराणिक न्याय व्यवस्था के बारे में जानना चाहता चाहा, किंतु पुरोहित जी इस बारे में कुछ न बता सके, क्योंकि वह तो दरबार में बैठे ऊँघ रहे थे। उन्हें इस दशा में देखकर राजा कृष्णदेवराय को गुस्सा आ गया। कुछ नहीं तू आज की। उन्होंने भरे दरबार में पुरोहित जी को फटकारा। गुरुवार को सीमाओं की सुरक्षा पर राज दरबार में चर्चा हुई, किंतु सेनापति ने उपस्थित न होने के कारण सीमाओं की सुरक्षा की चर्चा आगे न हो सकी। राजा ने मंत्री जी को कड़े आदेश दिए हैं कि राज दरबार में सारे सभासद ठीक समय पर आए। यह कहकर मुनाई वाले ने ढोल बजा, बजा दिया। इसी प्रकार हर सप्ताह नगर में जगह जगह मुनादी होने लगी। हर मुनादी में तेनालीराम की चर्चा हर जगह होती थी। तेनालीराम की चर्चा की बात मंत्री, सेनापति और पुरोहित के कानों में भी पहुँची। वे तीनों बड़े चिंतित हो गए। कहने लगे, तेनालीराम ने तो सारी बाजी ही उलटकर रख दी। जनता समझ रही रही है कि वही दरबार में सबसे प्रमुख है। वह जानबूझकर हमें बदनाम कर रहा है। दूसरे ही दिन जब राजा दरबार में थे तो मंत्री ने कहा, महाराज, हमारा संविधान कहता है कि राज राजकाज की समस्त बातें गोपनीय होती है। उन बातों को जनता या प्रजा को बताना ठीक नहीं है।
बिल्कुल ठीक नहीं है।
तभी तेनालीराम बोल पड़े।
बहुत अच्छे मंत्री जी, मगर आपकी शायद उस दिन यह बात याद नहीं थी। आपको भी तभी याद आया जब आपके नाम का ढोल पीटा गया है। यह सुनकर सारे दरबारी हंस पड़े। मंत्री जी की शकल देखने लायक थी। राजा कृष्णदेव राय भी सारी बात समझ गए थे। वह मन ही मन तेनालीराम की सराहना कर रहे थे और खुश हो गए।
मनुष्य का चतुर होना बहुत ज़रूरी होता है।
चतुरता मनुष्य का सबसे बड़ा गुण है। जो चतुर नहीं होता है वह जीवन में कुछ नहीं कर सकता है। तेनालीराम की छोटी छोटी मनोरंजक कहानियाँ आपको चतुर बनाने में और स्थित समय अनुसार कार्य करने में सीख देने के लिए
सर्वोत्कृष्ट।
सर्वोत्कृष्ट है। यह कहानियाँ न केवल आपका मनोरंजन करेगी, वरना आपको चतुर भी बनाने में काम करेगी। परिवार के प्रत्येक सदस्यों के लिए यह कहानियाँ सुनना बहुत अनिवार्य है। ये कहानी सुनिए आप लोग और
मेरे चैनल में आपको इस तरह की कहानियाँ सुनने को मिलती रहेगी, इसलिए आप मेरे चैनल को।
सब्सक्राइब कीजिए एवं वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों में शेयर भी कीजिएगा। तब तक के लिए bye bye.
Thanks for watching.